नमस्कार, आप देख रहे हैं gk sansar और आज की इस वीडियो में हम सब प्राचीन इतिहास से जुड़े टॉप 50 क्वेश्चंस को करने वाले हैं, जो कि आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? तो कौन थे? वानभट्ट। ठीक है, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? वानभट्ट थे। संस्कृत नाटक नागानंद की रचना किस शासक द्वारा की गई थी? तो ये किया गया था हर्षवर्धन के द्वारा। नागानंद जो है वो संस्कृत नाटक है और इसकी रचना हर्षवर्धन ने किया था। कोणार्क का सूर्य मंदिर किसके लिए बनवाया गया था, किसने बनवाया था? ठीक है, तो ये बनाया था नरसिंह देव प्रथम ने। किसने बनाया था? नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था। और कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है इसे ब्लैक पेगोडा के तौर पर भी जाना जाता है और ये नागर शैली में बना हुआ है। ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है? तो है इंद्र। और तक्षशिला विश्वविद्यालय किन दो नदियों के बीच स्थित थी? तो यह सिंधु और झेलम के बीच स्थित था। कैवल्य कौन से धर्म से संबंधित है? तो कैवल्य जो है ये जैन धर्म से संबंधित है। गौतम बुद्ध कौन से गणराज्य के थे? तो ये थे शाक्य गणराज्य के। कौन संस्कृत का प्रथम व्याकरणविद था? तो ये थे पाणिनि। पाणिनि द्वारा रचित पुस्तक का क्या नाम है? तो अष्टाध्यायी। ठीक है, अष्टाध्यायी के रचयिता कौन है? पाणिनि। महाबलीपुरम स्थित एकाश्मीय शैल मंदिरों का प्रसिद्ध नाम क्या है? रथ। रथ मंदिर के तौर पे जाना जाता है। चोलों के समय का बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये तंजावुर में है। सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो ये थे सिमुक। और प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुई थी? तो ये राजगृह में हुआ था। उपनिषद क्या है? तो उपनिषद जो है एक हिंदू दर्शन का स्रोत है, सोर्स है। और सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा किया करते थे? पशुपति की। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पशुपति की पूजा करते थे। कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठान से संबंध रखता है? तो यह यजुर्वेद। माउंट आबू जो कि राजस्थान में है, मशहूर दिलवाड़ा मंदिर किस समुदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है? तो जैन का है। कौन कनिष्क के राजवैद्य थे? चरक। कौन थे? चरक। अशोक के शिलालेख पर किस लिपि का प्रयोग किया गया था? तो ब्राह्मी लिपि का किया गया था। और ब्रजयान बौद्ध धर्म में बुद्ध बोधिसत्व की संगनी को क्या कहा जाता था? तारा। किस स्थान पर बुद्ध ने पांच सन्यासियों के साथ संघ की स्थापना की थी? तो सारनाथ। याद रखिएगा, महात्मा बुद्ध ने सबसे पहले जो ज्ञान दिया था, उपदेश जो दिया था, वो सारनाथ में दिया था, पांच भिक्षुओं को दिया था और इसको बौद्ध धर्म में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है। क्षमावाणी किस धर्म से संबंध त्यौहार है? तो जैन धर्म से।
कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? तो ये तेरहवां शिलालेख में इसका वर्णन मिलता है। आर्यों का मुख्य व्यवसाय कौन सा था? तो कृषि था। ठीक है, आर्यों का मुख्य व्यवसाय कौन सा था? कृषि। ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेख किया गया है? तो ये किया गया पशुओं की चोरी का। पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित कर कौन सी उपाधि धारण की थी? तो परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित कर परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। चैत्य किस धर्म के अनुयायियों का पूजा स्थल है? तो यह बौद्ध धर्म का। बादामी या वातापी के चालुक्य वंश का सर्वाधिक महान राजा कौन था? तो था पुलकेशिन द्वितीय। किसने सत्याश्रय और श्री पृथ्वी बल्लभ उपाधियां धारण की थी? तो ये किया था पुलकेशिन द्वितीय ने। ऋग्वेद में दीर्घकालीन या आजीवन अविवाहित कन्या को क्या कहा गया है? अमाजू कहा गया है। ठीक है, ऋग्वेद में दीर्घकालीन या आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्या को अमाजू कहा गया है। पांड्य शासकों की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? मदुरई। गौपथ ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है? अथर्ववेद। ठीक है, गौपथ ब्राह्मण जो है कौन से वेद से संबंधित है? अथर्ववेद से। प्रतिहार वंश का सर्वाधिक प्रतापी और महान शासक कौन था? तो था मिहिर भोज। जैन मतावलंबियों ने बोलचाल की जो भाषा अपनाई थी वह कौन सी भाषा थी? प्राकृत था, जिसे हम अर्धमागधी के तौर पर भी जानते हैं। अब देखिए यहाँ पे होगा महावीर। ठीक है, महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश किस भाषा में दिया था? तो पाली में दिया था। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो अशोक ने करवाया था। और ये कहां पे है? एमपी में। किसने कहा कि भारतीय लिखने की कला नहीं जानते? तो ये जो कथन है मेगास्थनीज की है। ठीक है, भारतीय लिखने की कला नहीं जानते, यह कथन मेगास्थनीज की है। अशोक के सात स्तंभ लेख कितने अलग अलग स्थानों पर मिले हैं? तो छह स्थानों पर मिले हैं। शुंग वंश के देवभूति की हत्या कर किसने कण्व वंश की स्थापना की थी? तो वासुदेव ने किया था। रामायण, महाभारत और मनुस्मृति की रचना किस काल में हुई? तो ये शुंग काल में हुआ है। कौन से काल में? शुंग काल में। और किसने पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा कहा है? तो ये कहा है मेगास्थनीज ने। प्रारंभिक चोलों का राजकीय चिन्ह क्या था? तो था बाघ। ठीक है, प्रारंभिक चोलों का राजकीय चिन्ह था बाघ। और प्र-, प्रथम जैन सभा कहाँ आयोजित की गई थी? पाटलिपुत्र में किया गया था, जो कि वर्तमान में पटना के तौर पर जाना जाता है, जो बिहार का कैपिटल है। मौर्योत्तर युग में जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र कहाँ था? मथुरा था।
मौर्य काल में नगर का अध्यक्ष क्या कहलाता था? नायक। मौर्य काल में नगर का जो अध्यक्ष होता था उसे नायक कहा जाता था। कौन सा विषय अर्थशास्त्र में वर्णित है? तो है राजनीति। गौतम बुद्ध ने किस शासक के राज्यकाल में निर्वाण प्राप्त किया था? तो अजातशत्रु। तो इस तरह से 50 वन लाइन क्वेश्चन जो थे प्राचीन इतिहास से कंप्लीट होते हैं। और I wish आप सबको सेशन पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद।